सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, बजाइए बेल आइकन और रहिए सबसे आगे।
दोस्तों मैं हूं अभिषेक सिंह, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल अभिषेक सिंह पोल्ट्री में। फ्रेंड्स अभी चिक्स के रेट काफी डाउन गया है, पंद्रह चौदह रुपए तक पोल्ट्री चिक्स मिल रहे हैं, लेकिन जो है वो पोल्ट्री चिक्स को सही है या फिर गलत है, जो हमने चिक्स लिया है, जैसे कॉब लिया है, नॉन कॉब लिया है, क्या कुछ लिया है, इसको कैसे पहचानना है इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल बारीकी से बताने वाला हूं। सबसे पहले तो जो हम लोग चिक्स लेते हैं उसके डब्बे पे जो है वो साइड से लिखा रहता है कि ये कौन सा टाइप का चिक्स है। उसके बाद में एक और खास बात मैं बता दूं कि आपको chicks delivery लेने से पहले ही जो है वो बच्चे की जांच कर लेनी चाहिए कि मोर्टेलिटी तो नहीं आई है। साथ ही साथ चिक्स जो मैंने मंगवाया था, जैसे आपने मान लीजिए कॉब चिक्स मंगवाया है, कॉब 400 मंगवाया है, तो वो चिक्स वही चिक्स है या फिर मिक्सिंग है या फिर ग्रेडिंग किया गया है या फिर नहीं किया गया है, आपको डिलीवरी लेने से पहले ही एक्शन लेना होता है, तभी आपको जो है वो पैसा वगैरह भी वापिस जो है वो हेचरी वाले करते हैं। अदरवाइज आप अपने फार्म में अगर रख लेते हैं तो उसमें जो है वो समझ लीजिए कि आपको पैसा मिलने के जो चांसेस रहते हैं वो काफी कम हो जाते हैं। मोर्टेलिटी वगैरह उसी समय काउंट कर लीजिए, वो लोग गाड़ी में जो है वो एक्स्ट्रा चिक्स रखते हैं तो वो लोग पूरी तरीके से देखिए, जैसे ये चिक्स है, ये चिक्स है, तो मैं आपको बताने वाला हूं कि ये डैमेज है। आप लोग जैसे देख रहे हैं कि ये चिक्स जो है वो बिल्कुल डैमेज है और साथ-साथ ग्रेडिंग इस चिक्स का नहीं किया गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये बिल्कुल दब गया है। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो अच्छे चिक्स रहते हैं उसकी अगर हम लोग वजन की बात करें, ये देखिए ये फिर खराब वाले चिक्स छांटे गए हैं। जो अच्छे चिक्स रहते हैं उसकी जो है वो 40, ठीक है, 40 ग्राम माना जाता है, लेकिन 38 से 42 ग्राम तक जो है वो अच्छे चिक्स माने जाते हैं। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि चिक्स में जो है वो सफेद कलर का पंख नहीं होना चाहिए। जी हाँ फ्रेंड्स, जब day old chicks रहता है तो उनका जो है वो पंख जो है बिल्कुल पीला रहता है, जैसे कि इस वीडियो में दिख रहा है। लेकिन जो है वो जो चिक्स हमारे पुराने हो जाते हैं, जैसे एक दिन नहीं, मान लीजिए कि हेचरी में तो वो रुकने वाला चीज है नहीं, हेचरी में तो प्रोडक्शन चालू ही रहता है, लेकिन अगर हेचरी वाले नहीं बेच पाए तो फिर वो एक दो दिन जो है वो, अ, अपने में स्टोर करके बेचते हैं। और उसको पहचानने का सबसे अच्छा तरीका है कि उसमें जो है वो व्हाइट कलर का पंख आ जाते हैं। वो चिक्स नहीं लेना चाहिए क्योंकि ब्रूडिंग उसका नहीं किया गया रहता है। और सही तरीके से अगर आप ब्रूडिंग नहीं करते हैं दोस्त, तो आपको जो है वो सही चिक्स, अ, रहने के बावजूद भी आपको जो है वो अच्छा, अ, प्रॉफिट नहीं होता है, क्योंकि उनका ग्रोथ नहीं होता है। तो आप day old chicks मतलब day oldchicks ही लेना है और ग्रेडिंग देख लेना है। सारे जो हमारे चिक्स रहते हैं वो एक साइज के होने चाहिए, एक ही वेट के आसपास होना चाहिए। कोई बड़ा कोई छोटा हो जाएगा तो आप समझ लीजिएगा कि इसमें जो है वो ग्रेडिंग नहीं किया गया। वैसे आमतौर पे सस्ते चिक्स में होता है, और अगर सस्ता चिक्स आप लेते हैं तो फिर ये बात आप पे लागू जो है वो नहीं होता है, क्योंकि सस्ता चिक्स वो इसीलिए देते हैं क्योंकि उनका ग्रेडिंग अच्छे तरीके से नहीं हुआ रहता है।
मैंने जो तीन चार बातें आपको बताई है, सिर्फ उसकी अगर गांठ बांध ले तो आप कभी भी चिक्स लेने में धोखा जो है वो नहीं खाएंगे और चिक्स आपके फार्म में अच्छा वाला ही आएगा, आपको कोई मूर्ख जो है वो नहीं बना पाएगा। उम्मीद करते हैं दोस्त वीडियो इन्फॉर्मेटिव होगा आपके लिए, काफी जो नए फार्मर है उनको ये काम देगा। और साथ ही साथ वीडियो कैसा लगा ये भी मुझे बताइए, और poultry farming में क्या कुछ दिक्कत आ रही है कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। फिलहाल मैंने जो सबसे ज्यादा टॉपिक जिस पे कमेंट आए हुए हैं जिनको मैंने सेलेक्ट किया है वो ये है कि poultry farming बरसात में कैसे करना है, आपको ब्रूडिंग कैसे करना है, उस पर दिक्कत हो रही है आप लोगों को, तो मैं बहुत जल्द उस पर वीडियो अपलोड करने वाला हूं। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में। अगर उसको मिस नहीं करना चाहते हैं तो अभी का भी चैनल को सब्सक्राइब कर ले, एक लाइक they ताकि मैं मोटिवेट होकर अगला वीडियो और इन्फॉर्मेटिव और आसानी से और अच्छे तरीके से आपके लिए बनाऊं। धन्यवाद।